नमस्कार दोस्तों, मैं Shahbaz Khan और SINGHKORI EDUCATION के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि दोस्तों मैं आपके लिए एक ऐसी बिग अपडेट लेके आया हूं, एक न्यूज लेके आया हूं। हमारे इस चैनल पे आपके लिए नीट और आईआईटी की तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट स्टार्ट कर दी गई है और नीट उन लोगों के साथ हम आपके यहाँ तैयारी कराएंगे जिन्होंने नीट अपना क्रैक करा हुआ है। तो दोस्तों आपने सही सुना, आपके पास यहाँ नीट पढ़ाने के लिए ऐसे मैं डॉक्टर्स को, ऐसे जो नीट क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं उनको लेके आ रहा हूं बहुत जल्दी आपके लिए इस platform पे। साथ ही आईआईटी की तैयारी भी उन लोगों से कराई जाएगी जो आईआईटी क्रैक करे हुए हैं। ठीक है, जैसे आपको पता है हमारे यहाँ निशांत सर है, हमारे यहाँ निरंजन सर है जो आईआईटी दिल्ली से है, निशांत सर एनआईटी से हैं, वो लोग भी आपको यहाँ पढ़ाएंगे। साथ साथ उनके साथ साथ जो आईआईटी जो क्रैक करे हुए हैं, जो अभी लेटेस्ट जो अभी हमारे जो बच्चे आईआईटी की क्वालिफाई करे हुए हैं, उन लोगों के यहाँ सेशन भी हम आपके लिए रखे जाएंगे ताकि उनसे भी आपको टिप्स मिले कि आईआईटी एग्जाम कैसे हम क्रैक करें। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैं आज आपको यहाँ स्टार्ट करने वाला हूं Trigonometry पार्ट थर्ड। जैसा कि आपको पता है Trigonometry की दो क्लास मैंने आपके यहाँ पहले, पहले ही शूट कर दी है। फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बता दिया था Trigonometry रेशियो के बारे में, Trigonometry अनुपात के बारे में और Trigonometry का यूज क्या है। तो उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ दूसरे पार्ट में मैंने आपको बताया था कि त्रिकोणमिति अनुपात की वैल्यू कैसे निकाली जाती है या हमारी त्रिकोणमिति टेबल या Trigonometry टेबल हमें कैसे याद करते हैं। तो दोस्तों मैं एक बार दूसरी क्लास को वापस एक बार आपके लिए रिकॉल कर देता हूं और बता देता हूं कि हमने Trigonometry टेबल को कैसे ड्राइव की थी। तो दोस्तों मैंने जैसा उस क्लास में बताया था आपको कि हमारा लेफ्ट हैंड रूल, और लेफ्ट हैंड रूल में मैंने आपको बताया था कि हमारे हाथ में कितनी उंगलियां हैं, ये हमारी पांच उंगलियां हैं। सबसे पहले हमारी हो गई लिटिल फिंगर, उसके बाद हो गई हमारी रिंग फिंगर, दूसरी इसके बाद हो गई हमारी मिडिल फिंगर, उसके बाद हो गई हमारी इंडेक्स फिंगर और ये हो गई हमारी थंब। जैसा मैंने दोस्तों बताया था हमें नीचे से स्टार्ट करना है। ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। दोस्तों मैंने आपको बताया था इसको माना मैंने जीरो डिग्री, इसको माना मैंने थर्टी डिग्री, इसको माना फोर्टी फाइव, इसको माना सिक्सटी और इसको माना नाइंटी डिग्री। आपको दोस्तों मैंने बताया था अगर साइन थीटा आपका हो तो हमें कैसे चलना है, क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज चलना है। और अगर कोस थीटा हो तो कैसे चलना है दोस्तों, एंटी क्लॉकवाइज, मतलब घड़ी की विपरीत दिशा में। तो उसी लेक्चर को स्टार्ट करने के साथ साथ मैं आपको दोस्तों बता रहा हूं, इस लेक्चर में मैं आपको जो बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स है वो मैं आपके लिए लेके आया हूं। मैं गारंटी के साथ आपको इतना दावा करके बताता हूं कि अगर आपने ये वीडियो देखा तो आपके बोर्ड एग्जाम में Trigonometry से एक या दो क्वेश्चन इस आपके इस स्लाइड से यहां जरूर आपके पास मिलेगा एग्जाम में। तो दोस्तों मैं स्टार्ट करने से पहले आपको पहला क्वेश्चन बताता हूं एग्जाम्पल में। तो दोस्तों आपको मैंने एक बार रिकॉल करा दिया था वापस कि हम Trigonometry की वैल्यूज कैसे निकालते हैं, टेबल कैसे याद करते हैं। तो उसी के साथ साथ मैं दोस्तों अपना पहला क्वेश्चन लेता हूं। दोस्तों ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा है हमसे tan square sixty degree plus three, three cos square thirty degree की वैल्यू बताइए, या tan square sixty plus three cos square thirty का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों आप एक बार इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। कर लिया दोस्तों नोट? तो अब आपको मैं सिखाता हूं कि इसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे।
ये रहा दोस्तों हमारा क्वेश्चन। तो दोस्तों मैंने आपको उस दिन आपको बताया था कि हम लेफ्ट हैंड रूल से कैसे हम हमारी Trigonometry टेबल कैसे याद करते हैं। तो दोस्तों उसी को रिकॉल करते हैं हम। यह देखा है हमारे को tan square sixty plus three cos square thirty degree. तो दोस्तों मैंने बताया था आपको कि टेन स्क्वायर की टेन थीटा की वैल्यू निकालने के लिए मैंने बताया था सबसे पहले साइन थीटा की वैल्यू निकालो और नीचे हमारा क्या होता है कोस थीटा, तो कोस थीटा की भी वैल्यू निकालो। तो इसमें कितना दे रखा है दोस्तों हमारे को टेन सिक्सटी। तो सबसे पहले टेन सिक्सटी की वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, साइन सिक्सटी की वैल्यू निकालेंगे, उसी के साथ साथ हम क्या करेंगे कोस सिक्सटी की वैल्यू निकालेंगे। तो दोस्तों मैंने बताया था आपको टेन साइन सिक्सटी की वैल्यू निकालने के लिए ये हमारा लेफ्ट हैंड रहा, ये हमारा जीरो, ये थर्टी, ये फोर्टी फाइव, ये सिक्सटी। मैंने बताया था क्लॉकवाइज चलना है, क्लॉकवाइज चलने के बाद कितनी उंगलियां बच रही है हमारी यहाँ सिक्सटी के बाद वन टू और थ्री, मतलब कितनी उंगलियां बच रही है थ्री। तो मैंने बताया था जो भी नंबर उसका क्या करना है आपको रूट डिवाइड में क्या करना है टू। तो ये हो गया हमारी साइन थीटा। उसी प्रकार हमारा कोस थीटा निकालना है। तो आपको दोस्तों मैंने बताया था कोस सिक्सटी की वैल्यू कैसे निकालनी है, कोस के लिए कैसे चलना है दोस्तों एंटी क्लॉकवाइज। तो दोस्तों ये हमारा सिक्सटी रहा, इसके बाद कितनी उंगली बच रही है हमारी एक, तो एक का रूट डिवाइड बाई टू, वन का रूट करो कितना आएगा दोस्तों वन आएगा। तो यहां से हमारी टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों root three divide by one. तो टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों यहां से हमारी रूट थ्री। उसी के बाद अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि कोस थर्टी, तो कोस थर्टी के लिए मैंने बताया था ये रहा हमारा थर्टी, चलना कैसे इसको एंटी क्लॉकवाइज, कितनी बच रही है वन टू थ्री, मतलब थ्री फिंगर बच रही है। तो टेन कोस थर्टी की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों हमारी यहां से कोस थर्टी की वैल्यू होगी रूट थ्री बाई टू। तो दोस्तों दोनों वैल्यू नोट कर लीजिए और यह हमारा मान पुट कर दीजिए जो क्वेश्चन ने हमें पूछा है। तो दोस्तों मैं बता रहा हूं आपको क्या पूछा है क्वेश्चन ने। दोस्तों एक बार मैं इसको रफ कर देता हूं, एक बार अगर आपने नोट कर लिया है तो। हमसे क्वेश्चन ने पूछा है टेन स्क्वायर सिक्सटी, तो मैंने निकाल लिया टेन सिक्सटी की वैल्यू कितनी होगी दोस्तों रूट थ्री, रूट थ्री का मैंने क्या कर दिया दोस्तों स्क्वायर। उसके बाद पूछा है दोस्तों थ्री कोस स्क्वायर थर्टी, तो मैंने बोला कोस थर्टी की वैल्यू कितनी आएगी रूट थ्री बाई टू का, इसका मैंने क्या कर दूंगा दोस्तों स्क्वायर। ठीक है दोस्तों ये हो गया। एक बार मैं इसको भी रफ कर देता हूं दोस्तों। देखो दोस्तों रूट थ्री का स्क्वायर करूंगा कितना आ गया थ्री, यहां भी रह गया कितना दे रखा था दोस्तों थ्री दे रखा है, यहां स्क्वायर में इसका भी स्क्वायर है तो थ्री का स्क्वायर करूंगा रूट थ्री का तो थ्री डिवाइड बाई फोर। दोस्तों ये कितना हो गया थ्री थ्री जा नाइन, नाइन बाई फोर, तो three plus nine by four, three four जा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस नाइन बाई फोर। ठीक है दोस्तों हमने यहां से एलसीएम ले लिया, एलसीएम लेके कितना आ गया हमारा फोर आ गया, तो ट्वेल्व और नाइन, तो मुझे पता है ट्वेल्व और एट कितना होता है बीस, बीस और एक इक्कीस, तो इसका आंसर कितना आ गया दोस्तों ट्वेंटी वन बाई फोर।
नोट कर लीजिए दोस्तों, इसका आंसर कितना आ गया दोस्तों, ट्वेंटी वन बाई फोर। तो दोस्तों एक बार मैं वापस आपको बताता हूं क्या क्वेश्चन पूछा था हमारा, tan square sixty plus three cos square thirty degree पूछा था हमसे। तो दोस्तों मैंने आपको निकालना सिखा दिया, टेन थर्टी सिक्सटी की वैल्यू कैसे आई थी हमारी, तो मैंने उसका क्या करा, स्क्वायर कर रखा था, स्क्वायर किया। उसके बाद मैंने कितना रखा दोस्तों, तीन। उसके बाद थ्री बाई टू का क्या करा मैंने स्क्वायर, इसको सोल्व करा, रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो गया दोस्तों, थ्री। उसी के बाद कितना आएगा, थ्री को थ्री रखा, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो थ्री बाई फोर। इसको सोल्व करके हमारा आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी वन बाई फोर। तो नोट कर लीजिए दोस्तों पूरे को एक बार आप, ठीक है दोस्तों, ये नोट हो गया हमारा। इसी प्रकार हम अगले क्वेश्चन पे हमारे पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों, एक बार आप क्वेश्चन नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चन मैं बोल रहा हूं, मेरे साथ साथ क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the value of sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty. Question बोल रहा है sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty का मान ज्ञात कीजिए। दोस्तों क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि sine sixty cos thirty plus sine thirty cos sixty का मान ज्ञात कीजिए। तो ठीक है दोस्तों, इससे पहले मैं आपको कुछ सर्वसमिका बता देता हूं, कुछ इंपॉर्टेंट, उसके बाद हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। दोस्तों मैं सर्वसमिका बता देता हूं आपको, आप याद रखना कि दोस्तों क्या होता है हमारा, अगर साइन थर्टी डिग्री का मान हमेशा किसके बराबर होगा, कोस सिक्सटी डिग्री के, क्योंकि दोनों का सम कितना होना चाहिए दोस्तों, नाइंटी डिग्री। दोनों का सम कितना होना चाहिए दोस्तों, नाइंटी डिग्री। तो साइन थर्टी का मान किसके बराबर, कोस सिक्सटी के बराबर, और साइन सिक्सटी का मान किसके बराबर होगा दोस्तों, कोस थर्टी के बराबर, क्योंकि मैंने बताया दोनों का सम कितना होना चाहिए दोस्तों, नाइंटी डिग्री। तो उसी के साथ साथ हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, एक बार अगर आपने नोट करनी है तो उसको नोट कर लीजिए, इसको रफ करके मैं क्वेश्चन को स्टार्ट करता हूं अपने। क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारे पास, साइन सिक्सटी। मैंने अभी आपको बताया कि मैं लेफ्ट हैंड रूल से साइन सिक्सटी की वैल्यू निकाल लूंगा। लेफ्ट हैंड रूल मेरा ये रहा, साइन सिक्सटी यहां पे रहा हमारा। मैंने बोला क्लॉकवाइज चलेंगे, कितनी उंगलियां बच रही है, वन टू थ्री, वन टू और थ्री, कितनी बच रही है, वन टू थ्री। तो दोस्तों साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो गई यहां से हमारी, थ्री, मतलब रूट थ्री बाई टू। उसी प्रकार अगला बोल रहा है कोस थर्टी, तो कोस थर्टी की वैल्यू भी दोस्तों निकाल लीजिए। कोस थर्टी ये रहा हमारा, एंटी क्लॉकवाइज चलना, कितनी उंगलियां बच रही है, वन टू थ्री, तो वही रूट थ्री बाई टू। जैसा मैंने अभी आपको बताया था, अगर साइन सिक्सटी की वैल्यू हमेशा किसके बराबर होती है, कोस थर्टी के, लेकिन दोनों थीटा कितने होने चाहिए, is equal to ninety degree, दोनों का सम कितना होना चाहिए, नाइंटी डिग्री। तो इधर देखो सिक्सटी और थर्टी दोनों का सम नाइंटी हो गया, दोनों की वैल्यू बराबर। उसी प्रकार अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, आगे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, साइन थर्टी तो साइन थर्टी की वैल्यू हमारी कितनी होती है वन बाई टू। उसी प्रकार कोस सिक्सटी की वैल्यू भी सेम कितनी हो जाएगी हमारी वन बाई टू, क्योंकि दोनों का सम कितना है दोस्तों 90 डिग्री। ये वैल्यू हमने पुट करी क्वेश्चन के हिसाब से, साइन सिक्सटी मतलब three by two, root three by two. अगला क्या करा, मल्टीप्लाई बोल रहा है तो मल्टीप्लाई करा root three by two plus one by two, multiply बोल रहा है अगला साइन सिक्सटी कॉस सिक्सटी, तो ये वन बाई टू लिख दिया हमने। उसके बाद मैंने क्या करा, देखो दोस्तों यहां से मैंने क्या लिया रूट थ्री बाई फोर हो गया मल्टीप्लाई में, यहां से भी कितना हो गया वन बाई फोर। नीचे मैंने एलसीएम कितना लिया दोस्तों फोर, ऊपर कितना आ गया मेरा दोस्तों रूट थ्री से रूट थ्री को मैं गुना मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना आएगा दोस्तों थ्री आएगा, सॉरी, तो ये कितना हो गया थ्री प्लस वन, तो दोस्तों कितना आ गया फोर बाई फोर। तो यहां से फोर से फोर गया तो आंसर कितना आ गया दोस्तों वन, आंसर कितना आ गया दोस्तों वन। तो दोस्तों नोट कर लीजिए आंसर कितना आ गया यहां से हमारा वन। दोस्तों नोट कर लीजिए एक बार इसको आप, कर लिया दोस्तों नोट। इसी के साथ साथ मैं अगले अपने क्वेश्चन पे जाता हूं। अगला मेरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला मेरा क्वेश्चन बोल रहा है prove that four sine thirty sine square sixty plus three cos sixty tan forty five equal to two sec square forty five minus cosec square ninety. Question बोल रहा है कि four sine thirty degree sine square sixty degree के plus three cos sixty tan forty five क्या बराबर होगा two sec square forty five degree minus cosec ninety degree के बराबर होगा। मतलब हमको सिद्ध करना है कि एलएचएस बराबर आरएचएस होगा क्या। तो सबसे पहले मैं एलएचएस को लेता हूं, उसके बाद मैं बात करूंगा आरएचएस की। ठीक है दोस्तों, देखो दोस्तों अगर आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट करके मुझे हां बोले, अगर समझ में ना आ रहा है, नहीं आ रहा है तो कमेंट करके ना बोले। अगर दोस्तों आप चाहते हो कि इस आपके पूरे मार्क्स आए Trigonometry में पूरे हंड्रेड परसेंट आपके क्वेश्चन सही हो, तो जो जो क्वेश्चंस मैं आपको कराऊं वो मेरे साथ आप करिए और इस वीडियो को एक नहीं दो बार देखिए आप, गारंटी दे रहा हूं Trigonometry में आपके पूरे नंबर आएंगे। और अभी तक जिन्होंने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और आप चाहते हो कि हमारे नोट्स और पीडीएफ आपको मिलती रहे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ एग्जाम में क्या आएगा, तो मैं चैनल का नाम आपको यहां लिख देता हूं, कृपया करके उसको टेलीग्राम पे आप सर्च करें और आप ज्वाइन करें और अपने दोस्तों को भी बताएं जो यहां आपके साथ पढ़ रहे हैं। हमारे चैनल का नाम क्या है दोस्तों, Singhkori, Singhkori education, Singhkori education class आपकी टेंथ तो क्या लोगे तो दोस्तों क्या लिखोगे Singhkori class, Singhkori education class tenth, Singhkori education class tenth आप सर्च करोगे टेलीग्राम पे, वहां जाओगे उसको क्या करोगे ज्वाइन। यहां आपको सारे हमारे नोट्स, पीडीएफ, आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको यहाँ Telegram Channel पे मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो उसी के साथ साथ हमारे क्वेश्चन पे हम आते हैं आगे, जो हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा कि एलएचएस बराबर आरएचएस होगा क्या। तो सबसे पहले मैं एलएचएस को लेता हूं। एलएचएस कितना है क्वेश्चन में दोस्तों, four sine thirty sine square sixty plus three cos sixty tan forty five. ये मैंने क्या माना मेरा दोस्तों, क्या ले लिया मैंने दोस्तों, ये मेरा एलएचएस मतलब लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है दोस्तों, एलएचएस बराबर आरएचएस होगा क्या। तो पहले मैं एलएचएस को सोल्व करता हूं, उसके बाद मैं आरएचएस की वैल्यू सोल्व करूंगा। मुझे पता है दोस्तों, फोर को मैंने फोर रखा। देखो दोस्तों, अब मैं एक बार आपको एक बार और बताऊंगा वैल्यू निकालना, उसके बाद हमारी वैल्यू आपके दिमाग में फिट हो जाएगी। दोस्तों यह पूछ रहा है साइन थर्टी, साइन थर्टी मैंने बताया जीरो थर्टी ये रहा। और कैसे चलना है, क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज चलूं, कितनी उंगलियां बच रही है, सिर्फ एक उंगली ये वाली हमारी लिटिल फिंगर। तो one root one by two, root one की वैल्यू कितनी होती है वन, तो आंसर कितना आ गया थर्टी की value one by two, one by two multiply sine square sixty, sine square sixty ये रहा हमारा, कितनी उंगलियां बच रही है one two three, root three by two. तो इतनी बार हमें आ गया तो हमारे को दिमाग में रट गया कि साइन सिक्सटी कितना हो गया रूट थ्री बाई टू। तो स्क्वायर बोल रहा है तो मैं इसका स्क्वायर भी कर दूंगा, रूट थ्री बाई टू का whole square plus three cos sixty. दोस्तों मैंने क्या बोला, अब बोल रहा है कोस सिक्सटी। एक बार मैं कोस की वैल्यू निकालना सिखा देता हूं आपको। ये रहा हमारा सिक्सटी, कैसे चलना है हमारे को, एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज चलूंगा तो एक उंगली बच रही है तो one by two, one by two. उसी प्रकार अगला बोल रहा है हमारे से tan forty five. Tan forty five की वैल्यू मैं निकालना सिखा देता हूं। पहले निकालोगे साइन फोर्टी फाइव, फिर निकालोगे कोस फोर्टी फाइव, दोनों को डिवाइड दोगे, वहां से हमारी वैल्यू आ जाएगी। टेन साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू ये रहा फोर्टी फाइव, वैल्यू कितनी उंगलियां बच रही है वन टू, तो रूट टू बाई टू। मतलब मैं आपको निकालना सिखा रहा हूं साइन फोर्टी फाइव कैसे हो गया हमारा root two divide by two. मैंने क्या करा, इस नीचे वाले टू को क्या लिख दिया, रूट टू बटा root two into root two, root two से रूट गया तो साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास one by root two, one by root two. ऐसे कोस की वैल्यू आ जाएगी, आपको पता है ये यहाँ बीच में है, ये हमारा मिडिल फिंगर है, तो यहाँ पे हमारी कोस फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी one by root two, same ये हो जाएगी। दोनों को डिवाइड करूंगा तो यहाँ से टेन फोर्टी फाइव वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों वन। तो आज के बाद आपको याद रखना है टेन फोर्टी फाइव कितना होता है वन। तो यहाँ मैंने क्या रखा दोस्तों टेन फोर्टी फाइव को वन। इसको मैं सोल्व करूंगा four by two into three by four, ठीक है दोस्तों, plus three by two, one से वन हो गया। देखो दोस्तों फोर से फोर गया, इधर कितना बच गया थ्री बाई टू, इधर भी कितना बच गया थ्री बाई टू। यहां से मेरा एलसीएम कितना आ गया दोस्तों टू, थ्री प्लस थ्री, तो ये कितना हो गया सिक्स, सिक्स बाई टू को मैं सोल्व करूंगा तो कितना आ गया दोस्तों आंसर यहां से थ्री। तो यहां से एलएचएस कितना आ गया हमारा थ्री। तो अब वैल्यू याद रखना एलएचएस की वैल्यू कितनी आ गई थ्री। इसी के साथ साथ मैं आरएचएस सोल्व कर लेता हूं अपना।
दोस्तों आरएचएस के लिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमारा, two sec square 45 minus cosec square 90 degree. तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले सेक स्क्वायर 45 की वैल्यू कैसे निकालोगे, दोस्तों मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि साइन उल्टा होता है कोसेक का और सेक उल्टा होता है कोस का। साइन उल्टा होता है कोसेक का, सेक उल्टा होता है, सॉरी कोस उल्टा होता है सेक का। तो हमसे पूछा है क्वेश्चन में टू सेक स्क्वायर आरएचएस दे रखा है हमारा, क्या दे रखा है दोस्तों, आरएचएस, ठीक है। सेक स्क्वायर 45 डिग्री का मान माइनस कोसेक स्क्वायर 90 डिग्री, ठीक है दोस्तों। कोसेक स्क्वायर 90 डिग्री तो मैंने बताया आपको, अब क्या निकालना है हमारे को कोस 45। मैंने बताया था कोस 45 कितना होता है, वन बाई रूट टू, तो इसका उल्टा कर दो कितना आ जाएगा, रूट टू, तो into two into root two का स्क्वायर। उसी प्रकार बोल रहा है कोसेक 90, मुझे बताओ साइन 90 की वैल्यू, मैंने बताया कोसेक किसका उल्टा होता है, साइन का, तो साइन 90 की वैल्यू मैंने आपको निकालना सिखाया था, ये रहे 90 डिग्री, क्लॉकवाइज चलना है 1 2 3 4, तो root four by two, root four की वैल्यू कितनी होती है दो, दो बाई दो, तो आंसर कितना आ गया हमारा साइन 90 डिग्री 1, साइन 90 कितना आ गया 1, तो उसका उल्टा करूंगा तो ये भी कितना हो जाएगा 1, तो 2 इंटू टू माइनस वन, मतलब 4 में से अगर 1 गया तो यहां से आरएचएस भी हमारा कितना आ गया 3। मैंने अभी आपको सिखाया था कि हमारा एलएचएस यहां से कितना आ रहा है दोस्तों, एलएचएस कितना निकाला था हमने 3, तो मतलब हमारा आरएचएस भी कितना आ गया दोस्तों 3, तो 3 किसके बराबर हो गया दोस्तों 3 के, तो हमारा एलएचएस बराबर क्या हो गया, एलएचएस बराबर क्या हो गया दोस्तों आरएचएस। तो आपको क्या लिखना है दोस्तों, एलएचएस बराबर आरएचएस, और लास्ट में लिखना है ऐसे करके हेंस प्रूव्ड। क्या लिखना है दोस्तों, हेंस प्रूव्ड। अगर जो हिंदी मीडियम में उसको क्या लिखना है, इति सिद्धम, उसको क्या लिखना है, इति सिद्धम। तो इसी के साथ साथ ये हमारा क्वेश्चन हुआ क्वेश्चन नंबर 3। ये एग्जाम में मुझे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लग रहा है, आज ज्यादातर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं प्रूव डेट वाले, कि प्रूव करो, क्योंकि उनको क्या लगता है एग्जामिनर को कि बच्चा क्या करेगा, इसमें दो क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे और बच्चे को यहां से मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन को मेरी मानो तो इस वीडियो को आगे करके पीछे करके वापस इसको वापस देखना और इस क्वेश्चन को एक बार अच्छे से देख लेना, अपने माइंड में बैठा लेना। हो सके तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। इसी के साथ साथ मैं अगला क्वेश्चन आता हूं अपना क्वेश्चन नंबर 4 पे। इसी के साथ साथ मैं क्वेश्चन नंबर 4 पे आता हूं। क्वेश्चन नंबर 4 भी दोस्तों क्या दे रखा है, प्रूव दैट वाला, मतलब आपको यहां भी सिद्ध करना पड़ेगा। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 क्या बोल रहा है, 3 tan square 30 minus four by three sine square 60 minus one by two cosec square 45 plus four by three sine square 90 degree क्या 1/3 के बराबर है। एक बार दोस्तों क्वेश्चन वापस पढ़े मेरे साथ, prove that three sine square three sine tan square 30 minus four by three sine square 60 minus one by two cosec square 45 plus four by three sine square 90 degree बराबर कितना दे रखा है, वन बाई थ्री। मतलब इस बार आरएचएस कितना दे रखा है हमारा, वन बाई थ्री। दोस्तों मैं एक बार आपको बता देता हूं, इस बार हमारा आरएचएस क्वेश्चन में क्या दे रखा है दोस्तों, वन बाई थ्री। दोस्तों आरएचएस क्या दे रखा है हमारा यहाँ पे वन बाई थ्री, मतलब एलएचएस को किसके बराबर करना है, वन बाई थ्री के बराबर। तो इस क्वेश्चन को हमें प्रूव करना है दोस्तों। तो आइए इस क्वेश्चन को भी हम सोल्व करते हैं, इस क्वेश्चन को भी हम सोल्व करते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को एक बार आप देख लीजिए वापस, मैं एक बार आप लिख लेता हूं, एलएचएस को मैं लिख लेता हूं। एलएचएस कितना दे रखा है दोस्तों हमारा यहाँ, एलएचएस कितना दे रखा है, एलएचएस दे रखा है three three tan square thirty minus four by three sine square sixty minus, नीचे लिख लेता हूं दोस्तों मैं इसको, minus one by two cosec square forty five plus four by three sine square ninety degree को हमको किसके बराबर करना है, वन बाई थ्री के। तो आइए दोस्तों हम क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। मैंने आपको बताया था जब भी टेन की वैल्यू निकालनी हो तो ऊपर क्या रखना है, साइन, नीचे क्या रखना है, कोस। साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन बाई टू। उसी प्रकार कोस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू। तो यहां से हमारा कितना आ गया दोस्तों, साइन थर्टी की मतलब one by two into root three by two. तो कुल मिला के हमारी वैल्यू कितनी आ गई यहां से, वन बाई रूट थ्री। ये किसकी वैल्यू आ गई, टेन थर्टी की। तो टेन थर्टी की वैल्यू दोस्तों कितनी हो गई, वन बाई रूट थ्री। ठीक है दोस्तों, उसी के बाद अगला क्या दे रखा है हमारा, four by three sine sixty की वैल्यू मैंने अभी आपको पता, स्क्वायर करना है तो यहाँ क्या करना है दोस्तों, इसका होल स्क्वायर। यहाँ क्या दे रखा है, साइन स्क्वायर सिक्सटी की वैल्यू भी मैंने निकाली थी रूट थ्री बाई टू, उसका क्या करना है हमें whole square. Root three by two का भी हमें क्या करना है, होल स्क्वायर। साथ में अगला क्या दे रखा है, minus one by two cosec forty five. Cosec forty five की वैल्यू मैं आपको निकालना सिखा देता हूं। मुझे बताओ कोसेक किसका उल्टा होता है, साइन का। तो साइन फोर्टी फाइव की डिग्री वैल्यू की कितनी होती है, वन बाई रूट टू। तो इसका उल्टा करूंगा तो कोसेक फोर्टी फाइव डिग्री की, कोसेक फोर्टी फाइव का मान यहां से दोस्तों कितना आ जाएगा, रूट टू ओनली, कितना आ जाएगा, रूट टू। तो यहां कितना रख दूंगा मैं, one by two into root two का होल स्क्वायर। उसके बाद क्या दे रखा है दोस्तों, plus four by three sine square ninety degree. Sine ninety की वैल्यू कितनी होती है, वन स्क्वायर में करेंगे तो वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, वन। इस पूरे को मैं सोल्व करा दोस्तों, मुझे बताओ थ्री, इस पूरे को मैं सोल्व करता हूं, एक बारी मैं ऊपर क्वेश्चन हटा देता हूं दोस्तों।
इसको सोल्व करके मैंने यह लिखा, देखो क्या लिखा दोस्तों, three into one by three का स्क्वायर करूंगा तो one by three minus four by three, इसका स्क्वायर करूंगा रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, टू का square four minus one by two, root two का स्क्वायर करूंगा तो टू, ठीक है दोस्तों। और यहां कितना लिखा मैंने प्लस में फोर बाई थ्री। दोस्तों ये देखो हमारा यहां से थ्री से थ्री गया, यहां थ्री से थ्री गया, फोर से फोर गया, टू से टू गया, तो यहां दोस्तों कितना बचा हमारा one minus one minus one plus four by three. क्या बचा दोस्तों हमारा one minus one minus plus four by three. दोस्तों प्लस वन से माइनस वन गया, दोस्तों मेरा कितना बच गया ये फोर बाई थ्री में से अगर मैं वन माइनस करूंगा तो इसको सोल्व करके क्या लिख सकता हूं दोस्तों, थ्री इधर गया तो four minus three divide by three, तो यहाँ कितना बच गया हमारा वन बाई, यहाँ कितना बच गया दोस्तों हमारा वन बाई थ्री, कितना बच गया दोस्तों वन बाई थ्री। तो हमारा एलएचएस कितना आ गया दोस्तों वन बाई थ्री। तो क्या हमें प्रूव यही करना था कि आरएचएस भी कितना दे रखा था हमारे को वन बाई थ्री। तो यहां से हमारा प्रूव हुआ दोस्तों, यहां से हमारा प्रूव हुआ कि एलएचएस बराबर आरएचएस, मतलब एलएचएस की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों, एलएचएस की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों वन बाई थ्री, और आरएचएस की वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है, आरएचएस कितना दे रखा है ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में वन बाई थ्री। तो आपको क्या लिखना है लास्ट में दोस्तों, हेंस, लास्ट में क्या लिखना है दोस्तों आपको, हेंस प्रूव्ड। क्या लिखना है दोस्तों, हेंस प्रूव्ड मतलब इति सिद्धम। इतना करो आप, इतना करोगे उसी के साथ साथ आपको एग्जाम में पूरे मार्क्स मिलेंगे। अगर आपने ये लिख, ये आप अगर लास्ट में ये लिखना भूल गए हेंस प्रूव्ड, तो आपके यहां से कुछ नंबर एग्जामिनर आपके काट सकता है। तो दोस्तों आया क्वेश्चन समझ में? तो दोस्तों कुछ नहीं करना, सबसे पहले एलएचएस को सोल्व करना है, उसके बाद अगर आपको आरएचएस दे रखा है तो डायरेक्ट आरएचएस की वैल्यू वहां रख दो, नहीं दे रखा तो आरएचएस को भी आप सोल्व करोगे और एलएचएस को किसके बराबर कर दोगे, आरएचएस को। तो कुल मिला के बात ये हो गया कि हमारे को क्या करना है, प्रूव करना है। तो इसी के साथ साथ अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं दोस्तों। अगला पांचवा क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों हमारा, पांचवा क्वेश्चन बोल रहा है इफ, एक बार मैं क्वेश्चन में आपको बड़ी स्क्रीन पे दिखा देता हूं, जिसको नोट करना क्वेश्चन भी नोट कर लीजिए दोस्तों, जिसको इसका स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस क्वेश्चन को दोस्तों क्या कर लीजिए, नोट कर लीजिए। और क्वेश्चन क्या पूछ रहा है दोस्तों हमारा यहां से, इफ टेन थ्री एक्स बराबर sine forty five cos forty five plus sine thirty अगर दिया हुआ है तो find the value of x. X किससे छोटा है, 90 डिग्री से। एक्स की वैल्यू किससे छोटी है दोस्तों, 90 डिग्री से। हिंदी में क्वेश्चन क्या दे रखा है, यदि टेन थ्री एक्स बराबर sine forty five cos forty five plus sine thirty हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए, एक्स किससे छोटा है, 90 डिग्री से छोटा है। तो आइए दोस्तों इस क्वेश्चन को भी सोल्व करते हैं। यहाँ क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि एक्स का मान पूछ रहा है, जो क्या पूछ रहा है टेन थ्री एक्स का जो एक्स है इसका मान पूछ रहा है कि एक्स का मान क्या होगा। तो आइए दोस्तों इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं।
देखो दोस्तों क्या बोल रहा है, टेन टेन थ्री एक्स बराबर किसके दे रखा है, साइन 45। साइन 45 की दोस्तों मैंने आपको वैल्यू आपको बताई थी कितनी होती है, वन बाई रूट टू। उसी के बराबर कोस 45 इसकी वैल्यू कितनी होती है, रूट वन बाई टू, और साथ में क्या दे रखा है साइन 30 मतलब one by two, one by root two, one by root two दोनों है, तो यहाँ इसको दोनों का मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या हो जाएगा one by two plus one by two. ठीक है दोस्तों, वन बाई टू यहाँ से हो गया, यहाँ से एलसीएम ले लिया मैंने टू, तो ऊपर क्या बचा मेरा वन प्लस वन, तो यहाँ से कितना आ गया टू बाई टू, टू से टू गया तो यहाँ से कितना बच गया हमारा दोस्तों वन। मुझे बताइए दोस्तों टेन थ्री एक्स बराबर वन, जब भी ऐसी क्वाल ऐसी क्वांटिटी हो, इधर भी टेन हो और हमेशा इधर भी आप किससे कंपेयर करोगे इसको टेन से, मतलब सेम क्वांटिटी का कंपैरिजन सेम क्वांटिटी से हमें करना है। अगर यहाँ टेन थ्री एक्स दे रखा है तो यहाँ भी हम किससे कंपेयर करेंगे टेन से। तो मुझे बताइए दोस्तों टेन एक किसका बराबर होता है? अभी अभी दोस्तों मैंने कुछ देर आपको पहले बताया कि टेन पैंतालीस का मान कितना होता है हमारा एक, तो टेन थ्री एक्स बराबर क्या लिख दूंगा मैं, टेन थ्री एक्स बराबर हो जाएगा हमारा टेन पैंतालीस। ठीक है दोस्तों, मैंने बोला same quantity comparison same quantity से करना है, टेन से यहाँ टेन गया तो थ्री एक्स बराबर कितना बचा दोस्तों हमारा फोर्टी फाइव, तो एक्स बराबर दोस्तों यहाँ कितना आ गया हमारा, एक्स बराबर दोस्तों आ गया पंद्रह डिग्री। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों यहाँ से हमारी पंद्रह डिग्री, मतलब फिफ्टीन डिग्री। तो ये क्वेश्चन भी हमारा सोल्व, ये क्वेश्चन भी मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है, ये क्वेश्चन भी एग्जामिनर आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। तो दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार इसको वापस मैं बता देता हूं। क्वेश्चन क्या बोल रहा था, टेन थ्री एक्स बराबर sine forty five cos forty five plus sine thirty की वैल्यू दे रखा था। जिस जिसकी वैल्यू क्वेश्चन में आपको दे रखी उस इसकी आप वैल्यू रखी मैंने। मुझे पता है tan forty five sine forty five की वैल्यू वन बाई टू होती है, कोस फोर्टी फाइव की वैल्यू वन बाई रूट टू होती है और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू। ठीक है दोस्तों, ये हमने नोट करा one by two plus one by two, तो यहां से कितना आ गया वन प्लस वन कितना हो गया वन हो गया, एलसीएम लेके नीचे टू आ गया, टू से टू गया तो कितना बच गया वन। दोनों मैंने बोला कि सेम क्वांटिटी का कंपैरिजन सेम क्वांटिटी से करना है, या टेन दे रखा है तो इधर भी दोस्तों क्या आएगा टेन, तो टेन वन वन की वैल्यू टेन किसके बराबर होती है फोर्टी फाइव, तो टेन थ्री एक्स बराबर कितना आ गया हमारा टेन थ्री एक्स बराबर टेन फोर्टी फाइव डिग्री, तो थ्री एक्स बराबर कितना हो गया फोर्टी फाइव, तो एक्स बराबर कितना हो गया दोस्तों हमारा पंद्रह डिग्री। तो इसी के साथ साथ दोस्तों हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे करते हैं। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if sine A plus B बराबर वन और कोस ए माइनस बी बराबर रूट थ्री बाई टू हो, और क्वेश्चन बोल रहा है देयर जीरो डिग्री मतलब ए प्लस बी की वैल्यू किसकी किससे जीरो से छोटी और नाइनटी डिग्री से बड़ी, मतलब जीरो से बड़ी नाइनटी डिग्री के साथ हो सकती है। और क्वेश्चन बोल रहा है ए किससे बड़ा है बी से, तो find the value of B. तो यहां से हमें एक चीज पता लग गई, देखो ए हमेशा किससे बड़ा होगा बी, मतलब ए की वैल्यू डेफिनेटली कितनी होगी हमारी यहाँ बी से होगी। अगर ये क्वेश्चन आपका आपके कंपटीशन एग्जाम में आता तो उसका आंसर मैं डायरेक्ट आपको बता सकता था बाई ऑप्शन, लेकिन आप कंपटीशन नहीं दे रहे हो दोस्तों, आप दे रहे हो बोर्ड का एग्जाम, तो आपको पूरा सिस्टमेटिक तरीके से कॉपी में लिखना होगा, तभी आपको नंबर मिलेंगे, नहीं तो अन्यथा आपको नंबर नहीं मिलेंगे, चाहे आपका आंसर सही क्यों ना हो। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आते हैं इस क्वेश्चन के साथ साथ हम आगे बढ़ते हैं। देखो दोस्तों क्वेश्चन क्या बोल रहा है, साइन ए प्लस बी बराबर वन, कोस ए माइनस बी बराबर रूट थ्री बाई टू। पहले इसको मैं सोल्व कर लेता हूं। मुझे अभी अभी मैंने बताई है सेम क्वांटिटी का कंपैरिजन सेम क्वांटिटी से आपको करना है, सेम क्वांटिटी का कंपैरिजन सेम क्वांटिटी से करना है। इधर साइन है तो इधर भी क्या आना चाहिए, साइन। तो साइन ए प्लस बी, मुझे बताओ साइन एक की वैल्यू किसके बराबर होती है, साइन नब्बे के बराबर। ठीक है दोस्तों, साइन साइन गया तो ए प्लस बी बराबर कितना आ गया दोस्तों, यहां से ये एक वैल्यू आ गई हमारी, इक्वेशन हो गई equation number one, one equation number one कितनी हो गई हमारी, ए प्लस बी बराबर कितना आ गया नब्बे। दूसरी इक्वेशन दे रखी है कोस ए माइनस बी बराबर root three by two, cos A minus B बराबर रूट थ्री बाई टू। मुझे बताइए दोस्तों रूट थ्री बाई टू किसके बराबर होता है, cos root three by two किसकी वैल्यू होती है हमारी कोस, हमारी कोस किसके बराबर होता है दोस्तों जल्दी बताइए, root three by two cos thirty के बराबर, कोस थर्टी के बराबर। तो कोस यहीं लिख देता हूं दोस्तों मैं, कोस ए माइनस बी बराबर कोस थर्टी, कोस से कोस गया तो ए माइनस बी बराबर कितना आ गया दोस्तों थर्टी, ए माइनस बी यहां से दूसरी इक्वेशन कितनी आ गई हमारी थर्टी, इक्वेशन नंबर दो। इक्वेशन दो को एक को इक्वेशन दो को दोनों को मैं लिखता हूं, इक्वेशन ए मेरी equation A, A plus B कितना आया था दोस्तों हमारा 90 डिग्री, इक्वेशन नंबर वन। दूसरी इक्वेशन क्या थी, ए माइनस बी हमारा कितना आया था दोस्तों थर्टी डिग्री। मैं क्या करता हूं दोनों इक्वेशन को क्या करता हूं ऐड करता हूं, दोनों इक्वेशन को क्या करता हूं दोस्तों ऐड, दोनों इक्वेशन को ऐड करने पे क्या आ गया हमारा टू ए, देखो बी से बी गया प्लस माइनस से माइनस गया, टू ए बराबर कितना हो गया हमारा वन ट्वेंटी डिग्री। तो यहां से ए बराबर कितना आ गया हमारा दोस्तों, ए बराबर कितना आ गया दोस्तों सिक्सटी डिग्री। जैसा क्वेश्चन ने बताया था कि ए बड़ा है बी से, हमने यहां वैल्यू रखी पहली पहली इक्वेशन में ए प्लस बी में सिक्सटी की, ए की वैल्यू सिक्सटी रखी प्लस बी बराबर नाइनटी डिग्री, सिक्सटी उधर गया तो बी की वैल्यू यहां से कितनी आ गई दोस्तों थर्टी। तो ये भी हमारा प्रूव हो गया कि ए किससे बड़ा है बी से, मतलब ए की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों हमारी सिक्सटी और बी की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों थर्टी। जैसा हमारा क्वेश्चन ने बोला था कि ए किससे बड़ा है बी से, और यहां से हमारा ए और बी का दोनों का माना गया ए की वैल्यू सिक्सटी और बी की थर्टी। अगर आपको नोट करना है तो एक बार इसको नोट कर लीजिए, जितने मैं साइड हो रहा हूं जिसको स्क्रीनशॉट लेना है स्क्रीनशॉट ले सकता है और जिसको नोट करना है नोट कर सकता है। कर लिया नोट दोस्तों? ठीक है दोस्तों, अब हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सेम क्वांटिटी का कंपैरिजन सेम क्वांटिटी से करना है, अगर इधर साइन है तो इधर भी साइन रखना है, इधर कोस है तो इधर भी क्या रखना है कोस। ठीक है दोस्तों, नोट हो गया। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा हमारा शायद लास्ट क्वेश्चन होगा आज का।
यहां से ए की वैल्यू कितनी आई थी दोस्तों 60 और बी की वैल्यू कितनी आई थी दोस्तों हमारी 30 डिग्री। ठीक है दोस्तों, हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यह आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इसी के साथ साथ इन सात क्वेश्चन में आपका एक या दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में 100% मिलेगा। इस वीडियो को कम से कम दो बार देखो दोस्तों, गारंटी दे रहा हूं आपका कोई क्वेश्चन इस वीडियो में से गलत नहीं होगा एग्जाम में, और गारंटी दे रहा हूं यहां से आपको एक या दो क्वेश्चन एग्जाम में जरूर मिलेगा। देखो दोस्तों क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the value of sine 30 plus tan 45 minus cosec 60, sine 30 plus cos 60 plus cot 45। ऐसा क्वेश्चन देख के अक्सर बच्चे एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ देते हैं। ऐसा क्वेश्चन देख के अक्सर बच्चे एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ देते हैं और क्वेश्चन करके ही नहीं आते हैं, क्योंकि क्वेश्चन ही इतना डरावना लग रहा है बच्चों को कि यार साइन 30 आ गया, टेन 45 आ गया, माइनस फिर कोसेक 60 कर रहा है और नीचे और रखा sine sec 30 plus cos 60 plus cot 45, और यार ये मैं कैसे करूं। अक्सर बच्चे छोड़ देते हैं। और वो बच्चे कौन से होते हैं जिन्होंने Trigonometry नहीं पढ़ी है। तो दोस्तों मैं गारंटी देता हूं अगर आपने मेरे दो वीडियो पूरे देखे अच्छे से तो ये क्वेश्चन कभी आपका गलत नहीं होगा, इस बात की मैं आपको 100% गारंटी देता हूं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, sine 30 plus tan 45 minus cosec 60 बटा sec 30 plus cos 60 plus cot 45 का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों कुछ नहीं है, बहुत हलवा क्वेश्चन ही है, बस जैसे जैसे मैं बताऊं वैसा वैसे आप करिए, गारंटी देता हूं ऐसे क्वेश्चन आपके कभी एग्जाम में गलत नहीं होंगे। देखिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन को हम। सबसे पहले मैं एक बार क्वेश्चन लिख लेता हूं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों, sine 30 plus tan 45 minus cosec minus cosec 60 divide by sec 30 plus cos 60 plus cot 45। दोस्तों ये इतना अच्छा क्वेश्चन है, इससे आपकी सारी Trigonometry की जो वैल्यू टेबल की आपको ज्यादातर यहां आ चुकी है, सब याद हो जाएगी आपको। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को जरूर करिए और इस क्वेश्चन को आप कम से कम दो बार देखिए पीछे करके वापस कि कैसे मैं सोल्व करूंगा। जैसे जैसे मैं बताऊं वैसे वैसे आप सोल्व करिए, क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा आपका। दोस्तों सबसे पहले क्या बोल रहा है, टेन थर्टी। टेन थर्टी की मुझे ज्यादातर मुझे पता है बच्चों को वैल्यू याद है, टेन थर्टी कितना होता है वन बाई टू। उसके बाद टेन फोर्टी फाइव ये भी याद है वन होता है। उसके बाद अब दिक्कत आएगी दोस्तों कोसेक 60। मैंने बताया कोसेक किसका उल्टा होता है, साइन का। तो सबसे पहले साइन 60 की वैल्यू निकालिए दोस्तों। साइन 60 की वैल्यू दोस्तों मुझे पता है रूट थ्री बाई टू होती है। इसका जस्ट मैं रिवर्स कर दूंगा तो कोसेक 60 की वैल्यू यहां से कितनी आ जाएगी हमारे पास, अभी इससे पहले क्वेश्चन में भी कोसेक 60 की वैल्यू आई थी, यहां से आ जाएगी दो बाई रूट थ्री। तो यहां से मैंने क्या लिख दिया, माइनस टू बाई रूट थ्री। यहाँ कितना लिखा one by two, tan forty five दे रखा वन हो गया। उसके बाद कोसेक सिक्सटी दे रखा टू बाई रूट थ्री। नीचे मेरा दे रखा है सेक थर्टी। मैंने बताया था सेक किसके उल्टा होता है, कोस का। तो कोस थर्टी की वैल्यू किसके के बराबर होती है, मैंने आपको बताया था कोस थर्टी की वैल्यू हमेशा साइन सिक्सटी के बराबर होती है। क्यों होती है? क्योंकि दोनों का सम कितना हो गया दोस्तों, 90 डिग्री। तो कोस थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री बाई टू। तो अगर मैं सेक का पूछ रहा तो उल्टा कर दो, तो वही सेम जो कोसेक की वैल्यू होगी वो सेक थर्टी की वैल्यू हो जाएगी, तो टू बाई रूट थ्री। तो यहां मैंने क्या लिखा, टू बाई रूट थ्री। उसके बाद क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कोस सिक्सटी, कोस सिक्सटी हो गया आपका one by two. Cos sixty कितना हो गया, वन बाई टू, क्योंकि साइन थर्टी की वैल्यू कितनी होती है वन बाई टू, दोनों का सम नाइनटी, तो कोस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू। अगला बोल रहा है कोट फोर्टी फाइव, मैंने बताया था टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू कितनी वन, तो कोट फोर्टी फाइव की वैल्यू भी टेन फोर्टी फाइव के बराबर होगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी वन, तो कितनी होगी दोस्तों वन। अब देखो दोस्तों ऐसे हमारी समीकरण बन गई है, बच्चा सोचेगा कि यार इसको सोल्व कैसे करूं, ये तो यार यहाँ टू आ रहा है या रूट थ्री मारा है, कैसे इसको एलसीएम लूं, कैसे क्या करूं, कुछ नहीं करना, जैसे जैसे मैं बताऊं वैसे वैसे सोल्व करिए, गारंटी दे रहा हूं इस क्वेश्चन को कभी गलत नहीं होगा आपका एग्जाम में। ठीक है दोस्तों, तो आइए मेरे साथ, इसको मैं एक बार रफ कर देता हूं साइड से, और इसको भी मैं छोटा कर देता हूं थोड़ा, ठीक है, क्योंकि आपने क्वेश्चन नोट कर ही लिया है, नहीं करा है तो एक बार और नोट कर लीजिए, लो मैं बड़ा कर देता हूं अगर आपने क्वेश्चन नोट नहीं किया है तो, ठीक है। और वैसे यहां मैंने लिख भी रखा है मैंने क्वेश्चन, तो कोई टेंशन है नहीं, इसको मैंने कर दिया साइड में छोटा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले मैंने क्या करा, इन दोनों में एलसीएम लिया, या टू गया तो वन प्लस टू एलसीएम कितना आ गया two minus two by root three. पहले मैं ऊपर ऊपर को सोल्व कर लेता हूं, पहले मैं अंश को सोल्व कर लेता हूं, फिर हर को सोल्व करूंगा। ठीक है दोस्तों, पहले मैं न्यूमरेटर फिर करेंगे डिनोमिनेटर को सोल्व। यह कितना हो गया थ्री माइनस टू, हाँ पहले मैं लिख लेता हूं इसको three by two minus two by root three. दोस्तों यहां से एलसीएम कितना आ गया टू बाई, एलसीएम कितना आ गया two by root three, LCM कितना आ गया दोस्तों टू बाई रूट थ्री। मुझे बताइए इधर थ्री कितना हो गया थ्री रूट थ्री, टू से टू गया तो कितना हो गया दोस्तों माइनस का फोर, तो यहां से कितना आ गया थ्री रूट थ्री माइनस का फोर। उसी प्रकार अब मुझे सोल्व करना है हर को, तो हर को सोल्व कर लेता हूं। इसके बाद में मैंने बताया दोस्तों यहां से एलसीएम ले लीजिए, कितना आ गया हमारा, पहले इसको इधर वाला सोल्व करा मैंने, तो इसको मैंने सोल्व कर दिया टू रूट थ्री प्लस इधर टू गया तो इधर कितना हो गया थ्री बाई टू। देखो दोस्तों दो टू से वन को गया कितना हो गया टू, टू और वन कितना हो गया थ्री, तो थ्री बाई टू। यहाँ से एलसीएम ले लिया मैंने, यहाँ से एलसीएम कितना आ गया इसके लिए नीचे वाले को सोल्व करने पे वही टू बाई रूट थ्री, यहाँ इधर गया तो four plus three root three. देखो दोस्तों यहाँ कितना आ रहा है three root three minus four अंश ऊपर अंश में, और हर में कितना आ रहा है four plus three root three divide by two by root three. देखो दोस्तों अब आप पहले एक बार ये वैल्यू नोट कर लीजिए और ये वैल्यू भी नोट कर लीजिए, ताकि मैं अब इस क्वेश्चन को आगे सोल्व करता हूं। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ले लिया दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को अब मैं आगे सोल्व करता हूं।
मुझे बताइए दोस्तों हमारा अंश, ऊपर वाला अंश कितना आया था, मतलब बोले तो न्यूमिनेटर और हर, ठीक है, न्यूमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर, यह आया था हमारा दोस्तों। एक बार मैं वापस देख लेता हूं वैल्यू को, कितना आया था दोस्तों, three, three root three minus four, ठीक है दोस्तों, थ्री रूट थ्री माइनस का four divide by two root three. उसी प्रकार मेरा डिनोमिनेटर कितना आया था दोस्तों, हर four plus three root three divide by two root three. क्या लिख लूंगा दोस्तों मैं इसको, मल्टीप्लाई फोर ब्रैकेट में ले लेता हूं, plus three root three divide by two root three. देखो दोस्तों टू रूट थ्री से टू रूट थ्री गया सबसे पहले तो टू रूट थ्री से क्या गया दोस्तों, टू रूट थ्री, खलास हटा दो इसको। ऊपर क्या बचा दोस्तों हमारा, थ्री रूट थ्री माइनस का four, four plus three root three. देखो दोस्तों क्या आ गया, three root three minus four, four plus three root three. आप चाहो तो इतना एग्जाम, एग्जाम में करके छोड़ सकते हो, आपको नंबर मिलेंगे, ठीक है, लेकिन ये आपका आंसर नहीं हुआ अभी, इसको मैं अभी और सोल्व करूंगा क्योंकि आपको पूरे नंबर लेने हैं। तो देखो दोस्तों नीचे क्या आ रहा है, फोर प्लस थ्री रूट थ्री, तो इसका, इसका four plus three root three का ऊपर नीचे क्या करके माइनस करके हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई। क्यों करेंगे, क्योंकि नीचे वाले को हम क्या करना है, सोल्व। तो मैंने क्या करा, इसके संयुग्मी से गुणा कर दिया, फोर प्लस थ्री रूट थ्री का संयुग्मी क्या होगा, फोर माइनस थ्री रूट थ्री। तो दोस्तों क्या लिख दिया, three root three minus four multiply four minus three root three. ठीक है दोस्तों, नीचे में क्या कर दिया मैंने, four plus three root three, four plus three root three, इसका संयुग्मी four minus three root three, इसका संयुग्मी क्या आ जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, मैंने क्या करा, यहां से माइनस कॉमन लिया क्योंकि दोनों सेम हो जाएंगे, तो यहां से a माइनस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा। A माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus two a b. तो यहां से मैंने क्या लिया दोस्तों, माइनस कॉमन लिया, ए स्क्वायर मतलब मैंने माना इसको ए, फोर का स्क्वायर मतलब sixteen plus b square, three root three का स्क्वायर करूंगा, तीन का स्क्वायर नौ, रूट थ्री का स्क्वायर तीन, तो नौ तिया सत्ताईस, minus two a b, minus क्या करेंगे दोस्तों, two a b, two two जा फोर, देखो देखो टू ए हो गया बी हो गया, तो two into four into three root three. देखो दोस्तों चार, चार दूनी आठ, आठ दिया चौबीस, मतलब forty, twenty four root three, twenty four root three, two a b कितना आ गया दोस्तों हमारा यहां से ट्वेंटी फोर रूट थ्री। और नीचे क्या दे रखा है दोस्तों, ए प्लस बी और ए माइनस बी। तो दोस्तों ए प्लस बी और ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, a square minus b square.
तो दोस्तों ए स्क्वायर कितना हो गया? 16 माइनस बी स्क्वायर कितना हो गया? थ्री रूट थ्री का स्क्वायर अभी मैंने ऊपर सोल्व किया, माइनस ट्वेंटी सेवन कितना हो गया? 16 माइनस ट्वेंटी सेवन। ठीक है दोस्तों, तो मुझे बताओ 16 प्लस ट्वेंटी सेवन कितना हो गया? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, सात और छह तेरह, हासिल गई एक, दो और एक तीन और एक चार, तो ये कितना आ गया दोस्तों? तियालीस। कैसे सोल्व करा मैंने? देखो दोस्तों छह और सात तीन, तो ये आ गया तीन, हासिल लगी एक, दो और एक तीन और एक चार, तो कितना आ गया? Forty three minus twenty four root three. बाहर ऑलरेडी हमारा क्या चल रहा है दोस्तों? माइनस। बाहर क्या चल रहा है दोस्तों? हमारा क्या चल रहा है? बाहर हमारा क्या चल रहा है दोस्तों? माइनस। नीचे क्या का सोलह में सत्ताईस, देखो सोलह में सत्ताईस तो देखो माइनस में आएगा, तो सत्ताईस में से सोलह माइनस कर दो एक ही बात है, सात में से छह गया तो एक, दो में से दो गया तो एक, तो नीचे में क्या आ गया? माइनस का ग्यारह। दोस्तों माइनस से माइनस गया और आपका आंसर क्या आ गया लास्ट में? दोस्तों आपका आंसर आ गया, यहां से मैं ऊपर वाला एक बार इसको हटा देता हूं, जिसने नोट नहीं किया इसने एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, इसको नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके या वीडियो को आप यहाँ पोस्ट कर लीजिए इसको आराम से नोट करने के लिए। दोस्तों ऊपर वाला मैं एक बार हटा देता हूं, तो इसका आंसर कितना आ गया दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर हमारा forty three minus twenty four root three divide by ग्यारह। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है हमारा forty three minus twenty four root three divide by ग्यारह। तो दोस्तों जब भी ऐसे क्वेश्चन दिए हो आपको एग्जाम में, जब भी इस टाइप के आपको क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में कि sine thirty plus tan forty five minus cosec sixty divide by sec thirty plus cos sixty plus cot forty five, तो आपको घबराना नहीं है दोस्तों, बिल्कुल प्यार से क्वेश्चन को सोल्व करना है। पहले ऊपर वाला सोल्व करो हंस को, फिर नीचे वाला सोल्व करो हर को। तो दोस्तों आप चाहते हो कि इसी तरह मैं आपके साथ अगले अगली स्लाइड में अगले क्वेश्चन लेके आऊं अगली वीडियो में जो आपके एग्जाम में आपके पूछे जाएंगे, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना ना भूले, और जिस भाई ने भी अभी तक Singhkori Education को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Singhkori Education के चैनल को सब्सक्राइब कर ले और हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर ले, ताकि आपको जो भी एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है उसकी पीडीएफ नोट्स आपको यहां तक मिल जाए, आपके आप तक पहुंच जाए। तो आपको हमारे Telegram Channel का नाम मैं वापस बताता हूं, Singhkori Education Class 10, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा जो भी हमारा चैनल होगा। और आप चाहते हो मेरी दोनों वीडियो नहीं दी है तो उसका भी डिस्क्रिप्शन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ताकि आप दोनों वीडियो भी देख लें, मेरी पहले वाली जो मैंने आपको करा दी है। तो इसी के साथ साथ हमारे साथ बने रहिए दोस्तों, घर में रहिए और सेफ रहिए।